पर एक दिन अचानक उसने फैसला कर लिया कि वो डॉक्टर बनेगा आखरी क्लास पहुंचते पहुंचते वो लॉयर बनना चाता था और जब वो टेंट में पहुंचा तब उसने सोच लिया कि वो किसान बनेगा मैं अपने परिवार को खुशी देना चाहता हूं मैंने तुम्हारे ही भरोसे इस काम में हाट डाला है अंजाने में गलती की हो तो हमें माफ कर देना धरती मा पर अब जो कुछ भी बनना है उसके लिए इसने बाडी बिल्डिंग शुरू कर दी लाइफ में इसे दो चीज़े बहुत पसंद हैं एक है जगड़ा और दूसरा जगड़ा ही इसकी दो आजते हैं एक है ढून कर मारना और दूसरा उठा कर ले आकर मारना लेकिन इसकी एक दो प्रेमियों का बिछड़ना इससे देखा नहीं जाता हूं अगर वह नहीं मिली जान दे दूंगा बहतों की हेल्प की है ना तो इसकी भी हेल्प कर दो बेटा अरे बड़ा आदमी बोल रहा है तो हेल्प करनी चाहिए यार वह तुझसे प्यार करती है हाँ मैं भी उसे अगर कहला कर तो मुझे यहार से नहीं ले गए तो मैं अपने अपको कर लूँगी लाइफ लॉग ऐसे ही लव को मेंटेन करना कल तुम्हारा आशिका आजाएगा हालो अरी टाइम हो गया यह अब देगाई क्यों नहीं कि शायद वो दुलहन के जैसे कपड़े पहन रही होगी रिंग तो जा रही है पर कॉल रेसीव नहीं कर रही है उसका इंडिजार करोगी तो शादी क्या सुहाग रात भी मिस्स कर दोगी यह देखो वो आ रही है अब सॉरी लगता है बहुत लेट हो गई ना यह हमारे लिए कोई नया थोड़े है एक्चिली हमारे बैच में से ना तुम्हारी शादी पहले होनी चाहिए थी क्यारत मैं किसी ऐसे वैसे के लिए को नहीं होने वाली मेरी अपनी कंडिशन हैन्स हैं हैं वहmersक की होती है बाए बाए बेश और दो शादी करूंगी उससे वीडिवान जी जैसा होना चाहिए मतलब स्री राम जी जैसा वाई वाई भूयां उसके बारे में सारी information कलेक्ट कर लिया भाई वो देख़ने में फिल्मी hero लगता है भाई लेकिन है वह विलेंड उसे हिंसा के बार में कुछ भी बता ना हो आहिंसा का पालन करने वाला है उसे ऐसा होना चाहिए जिससे बच्चे बहुत ज्यादा पसंद करें उसे ऐसा होना चाहिए जिसकी हर कोई इज़त करता हो जब फकड़ो उसे मेरा गोस्त ने बुलेट की तरह है जो एक बार बंदूग से निकल जाता है तो सीधा निशाने पर जाके लगता है और तुम लोग यहां उसे नीचे क्यों डूण रहे हो वो तुम्हारे जैसा नीचे नहीं रहता है टॉप पर रहता है तुम नीचे रहा मिडल में रहा टॉप पर रहा है अज तुम मेरे एरिया में फंस गया प्यारे अब देखते हैं तुझे कान बचाता है यह बेवकुफ हमेशा मैं टॉप पर ही रहना पसंद करता हूं इसलिए नहीं कि लोग मुझे देख सके बलके इसलिए ताकि मैं स्टैपान करें लोग में डहें सके दीए डिए तुमिंक टुम में सुक्स से लोग टॉब से अठेका से बचारे मिडलिक कृष बचारे आहे हैं हैी मिए घुमे वम झामारे अख मॉप पर बालें तुझी क्या दगा मैं डरके भाग जाओंगा यूँ फूल मैं तुझे भगा के यहां तक लेकर आया हूं थाकि तुझे यहां लॉग कर सिकूँ एक बाद चारू तरफ देख ले अब देख्था हूं तुझ कैसे डालोग मारता है अट्टैक्ट छालोग मी फुझे डालोग मां जाईक्तक लिए कर दोस्क्त लोगोंने मारा निंडरी जैसे लेकिन अगर मैं मारू तो हमेश्या मास्ति होगा झाल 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 पूलिस वाले भी आगए अब क्या होगा यहां पर होने वाले हनुमान जैन्ति के शो के लिए यहां प्रैक्टिस करा था साब जी आपको आता देख सब लोग डर से भाग गये हैं चलो देदो तो इसे क्यों आरेस्ट करेगा देखो इसकी बेटी है ना उसके लवर को हेल्प इस नहीं किया है अरे अंकल इतना ही नहीं इस एरिये के डॉक्टर्स लॉयर्स एंजिनियर्स ओनर स्टूडें चोटे से लिकर बड़े तक सब इसके बहुत बड़े इस एंज फैन हैं यहां है यह एक फैन है यह जल्दी खाना भी शुरू कर दिया कालो कि अब आप नजर लगा रहा हूं अरे यह मारे ते चार लोगों के आखें नहीं कर जाएंगी यह आपको नहीं पता है मेरे कॉलेज में मेरे क्लास्रूम में मेरे इस्टुडेंट्स पर हाथ उठाया है इसने शुकर कीजिए आपको नहीं मारा उस दिन से वज़ा पूछ रहा हूं मुझी नहीं खोलता है पहले उसे पूछ कर बताओ क्यों मारा था उसको बेटा रास्ते पर चलने वाली लड़ देखो कल अगर मेरी बेटी कहती कि यो किसी से लव करती है तो उसकी शादी चर्च में करवा देगा अब तुम यहां से जा बेटी यह उंगली दिखा रही है चलने निकलने नहीं सकते इसलिए मैं हेल्प करने के लिए चला गया देखा तो संडे है रजिस्टर आफिस ख्ल इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी उन दोनों ने खुद ही डिसाइड किया मैं तो अपने हाथ बांद कर खड़ा था मंगल सूत्र बांधने तक चुप था लेकिन मंगल सूत्र बांधने के बाद अरे-अरे-अरे आप वित्र हो गया वह मूह खोड़कर ऐसे चिल्लाने लग और मेरे पुरानी दुश्मन को जैसी ओपॉचिनिटी मिली वह बीच में आ गया तो मैं भी फिल्ड में आ गया और तुम हो कि पापा की बाते सुनकर मुझे सुना रही हो तुम्हें तो शरम भी नहीं आती है सुनलिया सुनलिया मेरे बच्चों को देखो छोटी वाली दो शादी नहीं होने वाली है हाथ कि दो लिया ठोड़ा और खाले ना अरे सुन तो मैं बेटा आप ने सच में गलती की है भी या बेचारे उस लड़की के माता-पिता उस लड़की के बारे में इसके खांदान के शादी से पहले अपने माबाप को मनवाएंगे या फिर शादी के बाद मनाएंगे यह उन लोगों का फैसला है मगर लवर्स को हमेशा एक साथ रहना चाहिए उन्हें अलग नहीं होना चाहिए बस यहीं तो है मेरा कॉंसेप्ट आपके इस कॉंसेप्ट की वज़े से आप जरूर एक दिन पच्टाओगे देख लेना हां आपके कम से कम आज भर के लिए तो मेरी इज़त बचा लिए सर यह देश सेवा है तुम्हारा ड्रेस देख लेंगे नो पता नहीं वो लोग क्या कहेंगे बच्पन में ह कार्य लुपीया खता बच कीजिए अब लेखने के लिए मैं हूं आप सेलक्शन प्रोसीजर एंट कीजिए मेरी इसद बचाई यह सब क्या अले ए जाए जाए सटीव वाकिंग्ग टीशेल वाकिंग टीसल वाकिंग सर पां एधस्त राइस राइसार जाने नमस्ते नमस्ते तो यहां बाहर क्यों बैठा है बेटा अंदर आना चाहिए था ना जब मेरे पास मेरा ये भगवान है तो मुझे उस भगवान की क्या जरोते मां तिल छोलिया तुने मेरा शोना बेटा कर्चे के लिए वैसा चाहिए क्या नहीं मां क्यों हो तेरे चेहरे पर बारा बज़े हैं हां रोज तुम्हारे पती से गाली खाकर हसता ही रहूंगा आज पापा कह रहे थी कि मुझे कोई लड़की नहीं मिलेगी मां कुछ भी बोलो लेकिन मुझे आपके पती पर बहुत गुसा आता है अरे वह मेरे पती है थोड़ी तो चेंज हो गए है तो अब क्या बना चाहता है तो फादर बनने का डिसाइड किया है नो ममी यौर मिस्टिकन मी शादी के बाद जो बनते हैं ना वो फादर ना लाय कहीं का हम सोने जैसी लड़की से प्यार करके तुम्हारे पती के सामने लाकर ख़ड़ा करके यह मेरा बेटा तो मल्टी टालेंटेड है बता नहीं क्या-क्या बनना चाहता है इस वेदर में गर्म-गर्म कॉफी पिने का मज़ा ही कोछ और है क्या बात है बताओ लब करना है मुझे लड़की ढूंड के दे सब को सब तरह की लड़किया पसंद नहीं आती वो क्या है कि सब उसे यह चौकलेट आइसक्रीम यह सब है ना बिल्कुल पसंद नहीं होना चाहिए लव आइसक्रीम बड़े लोग छोटे लोगों की इज़त करनी चाहिए मरने के लिए तुम मेरी ही काड़ी मिली दिखा नहीं देता क्या चाहिए बड़ा चोटा देखे बिना बात करती है तुझे बेवड़ा पती मिलेगा यह मेरा श्राफ है तुम्हारे बोले से कोई फरक नहीं परता क्या कर रहा है तो उसे मेरी तरह चोड़ दे वारिश में मजा आना चाहिए लास्ट बट नॉट अट अट आल दे लिस्ट उसे पिंपल रहेगा तो चलेगा मगर डिमपल बि इक सीक्रेट मैं तुझे बताता हूं सुन ले ध्यान से बताओ आयम हेविंग डिमपल फोबिया डिमपल कपाडिय सुना था इंपल फोबिया पहली बार सुना है यह कोई बिमारी है मेरी लाइफ में फर्स टाइम जो जगड़ा शुरू हुआ था ना वह उस डिमपल की प्राही की थी पेपर भी अच्छा ही लिखा था अचाना घूम कर देखा तो वही लड़की स्माइल दे रही थी डिमपल सब कुछ भूल गया फेल हो गया उसके बाद वही फिलिंग टेंट में भी आ गई वन सगेंड डिमपल बुक पकड़ने के लिए बोला तो हाथ में ज तूड़ीदार में लड़की थी और उसे भी डिमपल था ट्राफिक सिग्नल रेड से कब ग्रीन हुआ कुछ पता ही नहीं चला पीछे से क्वालिस ने ठोकर मारी तो मुझे पता चला कि मेरी बुलेट टूट गई एक्जाम से ज्यादा मेरी गाड़ी ही इंपॉर्टन थी कि अरे साइड आटो साइड आटो यार अरे आर जाओ यार हलो अ बुलन यह लव यू अरे यह लव प्रपोस करने का टाइम है किया सोजाओ सोजाओ चलो चलो हलो गुरू क्या वे लव हो गया तुमको अभी मुझे लव हूआ है ये जरूरी नहीं मुझसे उस लड़की को यह बहुत जरूरी मतलब फस्साइड अरे काह को एसा समझने का का में टेमपल सेकंड डे में जिम में थर्ड डे में कॉफी डे में देखा ऐसा समझ जानेगा अच्छा यह बता लाइफ में तुझे किसी लड़की ने ऐसे लव यू बोला है क्या नहीं तो फिर यह बहुत बड़ा मैटर है तुझे समझ में आएगा जा तो अपना काम करना हो दोस्त फ्रेंशिप करना हो तो दोस्त अब लड़की मिल गई तो हम आपके है कौन जरूरत नहीं है बेजाना अरे समझ गया समझ गया अब बजांगो ना कान की नीचे चल निकल ठीक है अरे इसीजी स्कैनिंग एक सरे बलटे सब बाकी है तुम बैठ जाओ ना बैठो चु सिस्टर मैंने उसे इंजेक्शन दिया है तुम चुपचा बैठ जाओ दिवाग खाता है सिस्टर क्या हुआ एपल एपल मेडिसिन्स हाँ हाँ हेलो मिस्टर साजन वो लड़की ना उठ गई है हाँ एक्स्क्यूज मी मैं अंदर आ सकता हूँ बुके बाइद वे तुमने कल मुझे जैसे आई लव यू कहा था वो मैंने एक्सपेक्ट डाड बिजनेस ट्रिप पर गए है मा तो हमेशा बजी रहती है शॉपिंग करने में फ्रेंस को कॉल करने का टाइम ही नहीं मिला था मेडिसिन्स बिल्स एक्सेटरा एक्सेटरा एक्सेटर आई लव यू कह दिया और कुछ नहीं तुमने कितने पुर्णिकिये होंगे जो तुम्हें ऐसा लड़का मिला तुम्हारे लिए ये बेचारा सुबे से कितना परिशान हो रहा था और मेरा पती है जो किसी काम का नहीं मैं बताती हूं मैं बोल रहू ना तुम मत बोलो किन वह दिन में एक बार भी पोद नहीं करता तुम दोनों को देखकर लगता है साख्षाच शिव पार्वती की जोई है और मैं बोल रही हूं ना तुम दोनों बिलकुल लक्षमी नारायन जैसे दिखते हो मैं तुम्हें समझ में नहीं क्या क्या कब से रोकने की कोशिश कर कि इसका अद्वांटेज लेकर कहल अगर तुम कोई प्रॉब्लम क्रियेट करो तो पुलीस कंप्लेइन करने के लिए मुझे तुम्हारा नंबर चाहिए सिर्फ सेफटी के लिए बाई लव से ज्यादा फ्रेंड्शिप बड़ी होती है यह मैं आज समझ गया लड़का लड़का होता है लेकिन लड़की लड़की होती है ठीक तो है ना चलो चलते है अरे थोड़ा रुख तो सही उसे जाने तक देखते है यह बगवार चलते हैं मेरे दोस्त के लिए एक बार देख ले यार हाँ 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 फ्रेंड कितना दुखी है यह जाने बिना तु बिन धास खाये जा रहा है अरे लड़की अगर पसंद आई है तो यहां बैठा की हुआ जाके प्रपोस करना अबे कार ब्रोकर हम खुच जाकर आए लब यू बोलेंगे तो अपनी इज़त का क्या मतलब मेरे जाकर बोलने का कोई मतलब नहीं है उसे खुदी आकर प्रपोस करना होगा भाई पहले मुलाकात में उसने तुझे बेवकुप बनाया तुझे अभी लगता है कि वह यहां के तुझे प्रपोस करेंगी यह फेक आ आधी शादी हो गए शादी के बाद तुम्हारी बीवी को कोई प्रप्रप्लम आया तो तुम उसे छोड़ दोगे कितना भी प्योर गोल्ड होने दे लेकिन उसमें दस परसेंट वैक चार्जस तो होते ही है एड्जस करना ही जिंदगी है ऐसा मेरी माने मुझे बता है तो बैक कमीने तुझे एक खीच कर दूगा तो तुरी बतीसी बाहर आ जाएगी जिंदगी में कभी ऐसी मार नहीं खाई होगी ऐसी मार देदाऊ तुझे रोक रास्ता है एक कैंडिडेट है जो इस मामले में तुम्हारे सारे प्रब्लम सॉल्व कर सकता है कैंडिडेट कौन है वो लवर्स लोगों का लव गुरू है वो फ्यार करने वालों का लव डॉक्टर है अच्छा आजकल फेस्बूक यूटूब ट्यूटर पर उसने हलचल मचा के रग दी है अगर तुम्हें प्यार में कोई दिक्कत है परिशानी है रिश्तेदारों से दोस्तों से कोई समस्य तुम्हारा बॉइफ्रेंड घास नहीं डाल रहा तुम्हारी गल्फ्रेंड तुम्हें भाव नहीं दे रही है प्यार महबत इश्क और उल्फत में अगर तुम्हें किसी भी तरह की कोई समस्या है तो उसका होल से समाधान हूं मैं लॉब मास्टर प्रोफेसर लब गुरू यही है गुरू दिर से जवान हूम है दुनिया की शान हूम है उल्फत पाचान आजा बेबी रज़ा प्रेए ठार बढ़े है सौरी चायर कर वादिये और गया यहां इसन देट रहा हैंगे तभी तो मेरी वेल्यू बढ़ेगी इसन देट राइट डॉंट बी सीरिस्ट अब सिदाउं अब मैं फादर मेरे पिता सोने का इंसान फिल्म देखकर एक फार्मर बने और मैं काशिनात की फिल्म देखकर लव गुरू बना बैसिकली आई लव लव यह तो कांटे वाला सूवर लग रहे हैं अब किसको हुआ है तुमको हुआ है ना रीन रे यह यहाथ नहीं ब्रो बायाहÁ दो क्योंकि यह हाथ सीधा कनेक्ट होता है हाट से है क kilogram करने से पहले प्रिंडिक नियुकर नम्मर्ड फॉकशन हीbasement फेकली ये मॉन्टिय क्लियर हो करना होगा कंडिशन नमर्ट्री गुरु भक्ति मैं क्यों और क्या करवा रहा हूं इस पर कोई सवाल नहीं होगा मैं जो कहूंगा उसे पूरी तरह से फॉलो किया जाना चाहिए कंडिशन नमबर फॉर आपने तो तीन ही बोला था सर तीन बॉली थी एक फ्री है वह तो पता ह तो अब बात करते हैं तो अब तो अब तुम उस लड़की से सीरिसली प्यार करना चाहते हो और वो खुद आकर तुम्हें प्रपोस करें यहीं चाहते हो ना यहीं आपने जिस दिन से मुझे ऐलव यहीं बोला है मैं बहुत डिस्टब हो चुका हूं मेरी उम्र भी बहुत कम है मैं तो कोई अच्छी लड़की ढून कर शादी करके फादर बनने का बहुत बड़ा ड्रीम देख रहा हूं मेरे फिलिंग के साथ मत खेलो मेरे तुमारे बिच कोई जगडा नहीं है बस एक बार अपना दिल खो मैं किसी कीमत पर नहीं बोलूंगी अरे एक सेकड़ दो सही अरे आवास नहीं आरी तेरी हलो होई इधर आप देख लिया ना बेक असुर आपमी को मैंने मारा तो मैं एक नंबर का बुरा आदमी हो कि नहीं भाई मुझे एक कांसे सुनाई देता था आपने थपड मारा तो म एक दो सिच्वेशन देखकर एक आदमी अच्छा है या बुरा यह कोई डिसाइड नहीं कर सकता है एक काम करो चार-पांच दिन मेरे साथ घूमो उसके बाद आपको खुद पता चलेगा कि मैं अच्छा हूं या बुरा हूं फिर मुझे आई हेट यू बोल देना मेरा सर उस लड़की ने रियली आई हेट यू बोला तो मैं क्या करूंगा पगला है पगला है तू सच में अबी उसे तुझे आई हेट यू बोला इंपोर्टन नहीं है अगले दो-तिन दिन में वह तुमसे प्यार करती हूं तुम्हारे भी ना रहनी सकती हूं ऐसा वो खुद पूरी जनरेशन को हेल्प मिल जाएगी फॉल्ट नमर्वान कमपैनियन भी गुट कमपैनियन किसी भी पार्क में लेकर जाओ या किसी सिनेमा हॉल में लेकर जाओ तुम्हें दूसर कोई थियाटर नहीं मिला क्या हम जैसे बुरे लोग ऐसी जगह पर आते हैं यह मेरा आप क्यों इतना लिप्स्टिक लगा कर आई हो अंधेरे में सबको अपना होट दिखाने के लिए क्या है लोग देखने हैं कि बहस करने के लिए हो जाओ बाहर जाकर बहस करो और भी और फ्रेंड घर जातों बीवी परिशान करती है थीटर में वेठों तो यह लवर्स परिशान करती है नो टच नो किस अट लीस्ट एक हाग तो किया नहीं नहीं किया तो फिर खाक किया अचा यह बताओ तुम उसे कौन से थीटर में लिखे गए थी कमला थीटर ले भी आचा रिखे चाले नहीं कुछ बेस्ट कर दिया तुने कौन सी विम दिखाए उसे यह उपर सिनेमा सर अरे कौन सा सूपर सिनेमा तो आज़ा दो यह दिखाने के बाद तो प्रेगनट लेड़ी के डिलीवरी वहीं पर हो जा जाती है तो असे देखे तेरी लिवस्तोरी कैसे शुरू होगी नॉंसेंस है तु तु तो पेड है तु तेरा से तो मैं स्नु तो जो हो सब्सें से कुछ पता नहीं है अब जाई ज आप्रोच नमबर वन पूरी तरह से बरबाद हो गई है अप्रोच नमबर टू शेरिंग इसे पूरी तरह से करक परफॉम करना है जूट बोलो लड़की को इंप्रेस करो उसकी भावराओं को समझो उसे किसी यूथ सेंटर में लेकर जाओ उसे मनाओ और फिर एंगेज हो जा लेकिन कहां नहीं करता हूं को इस और बहुत पढ़ाई यह लेकिन काम मिलने जैसा कुछ भी नहीं पढ़ा है अकर वांतु खुम्ते रहते हो तो किसी किसी ने किसी से प्यारतो किया होगा और जब्स चोरी है फॉस्ट ताइम मैंने उसे घर में देख तो वो डांस कर रही उसे देखते ही मेरा चाय कप टप से मीचे गिर गया सिर्फ यह कप ही नहीं फिसला था मेरा दो दिल भी फिसल गया लव एट फसाइट नेक्स टाइम बच्चों के साथ मिलकर वो कबुतर उड़ा रही थी क्लोज अप रिविल में उसकी शकल देखी तो देखते देखते सारे क कि अब बुटर उड़ और सिर्फ कबुतर ही नहीं उड़ गये मेरा दिल भी उड़ गया लव सेकंड साइट उसके बात देखा कि वह किसी और से लव कर रही है चलो कोई बात नहीं उसके साथ वो रहे के खुश है तो मैं निकल गया और छोड़ दिया तुम ने तुम तो च प्यार हुआ था प्यार राम नव्मी के दिन एक गादा जी मंदिर की सीड़ी चड़ रहे थे और अचानक से उनका पहर भेशल गया ऐसा लगा जैसे राम जी ने सोहम अपना दूद भेजा था उन्हें बचाने के लिए लव एट फॉस साइट मैं तो फिदा हो गई थी उस पर मंदिर से दर्शन करके बाहर आते वक्त मैंने देखा कि वही लड़का उस दादा जी को डांट रहा था उसकी बाइक के सामने चप्पल रखने के लिए तभी मुझे पता चला कि उसके लक्षन राम जी के जैसे नहीं बल्कि रावण के जैसे थे उसके बाद मैंने बहुत स सिंक नहीं हो रहा है कि अगर तु ऐसे करता रहा तो वो लड़की नॉन सिंकों के नॉन स्टाप भाज जाएगी फिर पश्तारमत तुम समझ नहीं रहे इसे मैंने जितनी भी ट्रिक्स समझाई वो सब फ्लॉप हो गई है ले जो इसे हैं से अरे यह क्या सब आप इस तरह से किसके साथ उची आवाज में बात कर रहा है इससे मुझे समझ का रखा है अब मैं अच्छा हूँ पूरे के लिए तो मेरे शाथ पूरे पीस हजार लूगा पूची से हाँ ठीक है मैं नहीं दूँगा अन्हें है अच्छो पैट्टू ओके सरो के बीसदा दन तो हमारे दिल पकी सर कॉप्रमाइस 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 अप्रोच नमर थ्री शॉपिंग वो जोड़ भाएंगे सब देलाव सर्फ प्लीज कम क्रोजर सर्फ प्लीज एक टोंट टच मिए वो तो आ रहा है सर्फ सुर्या यह चाहिए बच्पन में मेरी दादी मुझसे कहा करती थी मुझसे शादी करने वाला हाथी में राजकुमार की तरह आकर मुझे लेई जाएगा ओए बुल-बुल हाथी पर बैठने वाले सभी राजकुमार नहीं बनते हैं और बाया हाथ उठाने वाले अमिता सकते हैं और हर कोई अमरिश पूरी की तरह विलन नहीं बन सकते नियत अच्छी होनी चाहिए उसमें लोगों को हसानी की कला होनी चाहिए लोगों के दुखदर्थ को समझने की ताकत होनी चाहिए वहीं इंसान होता है यू माइंडट समझ गई अगर नहीं समझ मैं तो चलो बैग बैग अरे वो दे को मेरा बैग निकता आग रहे है कि अरैलेत वाइब कि अरा बैग थ chicken क्ज़टर बाउन हाख थाएंग्स बएया यह जाकर फाइट करके मेरा बैंग लेकर आओना वो मेरा फेवरेट बैंग लेकर आओना बैंग है जाओना बैंग है बैंग अनर मैं हूँ या तुम हो म्योजिक साइट हो जारे कि में हृँ प्रए ले छाह ऐम प्राबाँ कि मैं हुआ कि मैं प्र Знаब मुदल स्कुर्ण सेंग बिल्सकर कि रुझ सर तच हो गया सर सर किस भी हो गये सर सर आपका आइडिया काम कर गया सर लड़की को छुडा लीजे सर सब कुछ करेक्ट है ना मैंने पहले ही बताया था मैं बहुत बुरा इंसान हूं अब घर जाओ और जाके सूजा थैंक यू हुँ तच्छी कर लिया रहा पार ना मैं पार तो अब समझो लब होगा आज रात को सुएगी नहीं कल सुब़े आकर तुमसे बोलेंगी कि क्या तुम मुझे प्यार करते हो या नहीं हाँ बोलो लड़की बहुत ही फास्ट है देख लेना वो सब को समालेगी अब सब कुछ वह है तुम्हारे दबाने से यह पता चल रहा है कि तुम दीप लिए लेकिन उसके हाट में जाने के लिए तुने मेरी च्छाती में लात मारी सब्सक्राइब करते हैं तो सुन कल शाम को मेरे अड़े पर आजाना अब अमाउंट बड़ा हो गया है तो वहीं पर मिलके लेंदें सेटल कर लेंगे अब चलता हूं सब्सक्राइब सुन बेटा मैं यहां एक फंक्षन में आई हूं यहां बहुत सारी अच्छी लड़किया है दिखने में भी बहुत अच्छी है तो अपने लिए लड़की खुड दूढ़ेगा या फिर मैं ही डून लू अल्मोस्ट मैंने देखी लिए मां कोई भी कास्ट की होगी तो चले अच्छा तो पहले से फिक्स था क्या अगर मैं ऐसे ही जाकर डिरेक्ली उसे प्रपोस कर देती तो मुझे डिम्पल पढ़ते हैं इस वजह से वह मुझे रिजेक्ट कर देता कोई जवाब नहीं देता यह जो कुछ भी है ना मेरी वजा से हुआ है मेरी वजा से अबे दोस् है अगर मैं नहीं आता तो कुछ भी नहीं यह अच्छा तो मैंने कोई हेल्प नहीं की मेरी को वैलु नहीं है तूने मेरे अपने अपको बटी तॉब समझ रहा है किया अजय को मिक्षट को फुल्फिल करने के लिए थांकिया सो मच आप यूं इलाव यू आटेर्स ओड़ पाया है बेजा है बजनी है और कलेजी भी है वोलो क्या चाहिए चलो तुम्हारा यह सब काम तो मैंने करवा दिया उसके बदले मुझे फोन कब दिलवा होगी हाई हलो नमस्कार अच्छा तुम दोनों ऐसे आए होगे और यह सामने से आई होगी अचानक मिल गए तो कैजूली बात करने बटे होगे यह सही कह रहाँ ना गुरुजी एक्टम सही बोला लेकिन मैंने तुम्हें शाम को आने के लिए काता तुम सुबह क्यों आगे ओके नो अब जड़ा आखे बंद करेंगी मैडम तुरे मुझ में हाथ के सब्सक्राइब तुझे भी मारूगा तेरे बाप को भी मारूगा क्या है वो एप्रोच नमबर वन क्या है शीवा भाई के फिल्म नहीं देखने को कहने वाला तू कौन होता है अप्रोच नमबर टू क्या थ अब तो यह पूरा मॉल मांग लेगी अच्छा नमबर फोर तो वह तो वह तो वह तो यह गुंड़े भेज़ेगा मेरे पीछे अच्छा यह बता तू कौन से उन्यूर्सिटी में प्रोफेसर बना था बस को बसको च्छकल देखिए प्रोफेसर है क्या तू हां शिवा जी अगर में मांस बेचने वाला कमीना है तू अरे मार उसे मार नहीं आया रुक तेरे पास भी मैं आ रहा हूं एक मिनिट जरा इसकी पिटाई होने दे यह बास यह चेर लेकर बैट और तुम लड़कियां अगर पसंद आया तो डारिक्ट आकर मैं तुमसे प्यार करती हूं अ मैं तुम्हें दुनिया की ग्रेट लवर मान लेता यह सब छोड़कर तुम ड्रामा करें मेरे सामने ड्रामा सिस्टर फीलिंग भाई बहन भाई हो तो ऐसा बहन हो तो ऐसी भाई बहन का प्यार इन सारी फिल्मों का रिकार्ड तो तुमने ब्रेक कर दिया फोन मिल जाने के लालच में तू इनके साथ हो गया है कुछ नहीं गुरू अब तुम कौन हो मैं कौन हो खताम समझे तुम मेरा फ्रेंड है इसलिए तुझे बाद में मारूंगा अरे बास एक समोसा तो खांगर जाओ चलो यहां से गौरी तुम यहां पर उदास क्यों बैठी हो उस लड़के का गुसा तुम खाने पर क्यों निकाल रही हो गौरी तुम जैसी सुन्दर लड़की पाने के लिए कई लड़के भगवान के सामने घी का दिया जला कर प्रात्थना करते हैं वैसे भी तुम नहीं मिले इसलिए उसे सैड होना चाहिए तुम यहां बैटकर क्यों रो रही हो गौरी अगर तुम्हें अपने प्यार पर भरोसा है तो तुम अपना वन वे लव टूबे बनाकर मुझे दिखाओ अगर मुझे सच में लगा कि तुम्हारे प्यार में सच्चाई है तो मैं खुद उस लड़के के साथ तुम्हारी शादी करवा दूगी लव यू मा नहीं नहीं उसे ऐसे मत काटो मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है कहो यह गौरी शार्दा और आश्वर्ण यह ना किसी से प्यार करती है अगर तुम अपने भाईया से बात करती हो वो पापा भी घर पर है लेकिन भाईया घर में नहीं है है प्रभू कुछ भी करके इस लड़की को मेरे घर की बहु बना दो हां एक काम करो कल हम मृतिंजे टेंपल में होम रखने वाले हैं तुम सब लोग वही आजाओ ओके वह लड़की कौन है जिसने पॉपल कलर का चुड़ी तर पहना है कितनी सुदर थी ना उसे घर पल आना है प्यार है यह आज कल की लड़कियां भी ना बड़ी बाद में होती है प्यार में पहले ही पढ़ जाती है जा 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 तूजा आपने तो मेरे सारे सप्वें तोड़ दिये प्रभू हाई ठीक है नमस्ते हाई कितने लेट आए हो सौरी भया है हाँ आज तो पूरी होमली लग रही है यहinea हम भैया थी वह दो लोग मेरी फ्रेंक्ड कोई प्यार व्यार का चेकर है आप हमेशा हैं मदद करते हैं न तो मेरी फ्रेंड के bloody मदद कीजिये नगात़् करनी हैं तो ठीक है कर देते हैं भाया यह लक्षमी राधा श्वेता है कि बच्पन से ही मैं उससे बहुत प्यार करती हूं उसके अलावा किसी के बारों में सोच भी नहीं जगती पर मैंने उससे जूट कहा और उसके दोस्त के साथ में कर ड्रामा भी किया लेकिन मैंने यह सारा ड्राम सर्फ और सर्फ उसे पानी के लिए किया सच में और मैं अपने नाती पोतियों को भी बताऊंगी कि वो मेरे पीछे नहीं आया था मैं उसके पीछे गए थी मैंने उसे हमेशा ऐसे प्यार करूं कि और उसे छोटी बच्चे की तरह संभालूंगी हैलो बस हुआ पहले उस जितनी पढ़ाई भी नहीं की है मैं पढ़े लिखी हूँ ना वह एक वेस्ट फैलो है अनिम्प्लॉई मैं कमा कर बालूंगी इसके बाद तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता है शिवा बहीं बोल रहे है ना वह बुरा आदमी है समझ में नहीं आता क्या तेरा सिर्फ हां मैं जि प्रभु इतनी जल्दी मेरी इच्छा पूली कर दी तुमें नो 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 मैं अपनी बेटी की शादी उसके साथ नहीं कर वाँगा जुआ कवचा हजारों लोगों को काम देने वाला कॉर्परेट कंपनी का ओनर एक एक ठॉहिद के साथ अठील की शादी करेगा तो लोग क्या कहेंगे वह लड़का कुछ कमाता भी नहीं है शादी के बाद बीवी का खयाल कैने आरूल बचचों को कैसे प़से पा क्या क्रेक्ट है शादी से पहले आप क्या करते है पर अब हो आप रहु approach林 हपर हमारी लख स्ट्ऽोरी थोड़ी अलग है चौड़ है हमारी लग स्ट्धोरई क्यों अलग है उन्हें अपने प्यार पर अगर भरोसा है तो वह लोग अपनी जिंदगी बना लेंगे यौझा इस बच्ची की खुशी के सामने क्या जाइदाद क्या पैसा अब मान भी जा शशी जब सारे लोग तुम्हारे साथ है तो मैं क्या कह सकता हूं यह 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 बुरा मत मानिये जिक सपोर्ट करता है तो केमिस्ट्री ड़संट सपोर्ट करें आप शुपाई यह जाइदा अपनी बेटी की शादी बेरोजगार से बिल्कुल मत लिए आप से विंती है शादी का रिष्टा जोडने की बजाए तोडने की कोशिश कर रहा है मेरा बाप हमें आपका बेटा बहुत पसंद है संसकार इंपॉर्टन नहीं है मेरे बेटे को तो बच्छन से ही देश-बगती समाच सेवा बहुत बचन मेरी बात समझ रहे है कम से कम माने तो बचा दिया चलिए सब रहा है काफी वाव वसी डल कि लग रही हो प्रफेसर का डायल मेरे इंगेजमेंट हो रही है इसलिए थोड़ा डर लग रहा है और कुछ नहीं मेरे तो दो हुए यह तीसरा वाला है डर लग रहा है मैं जो बुलता हूँ वो सुनो जबरदस्ती से प्यार करने वाले जो बहादूर प्रेमी होते हैं वो हमेशा मास रहते हैं उनकी एक इच्छा होती है कि लोग उनकी मूच देके और खुश हो जाए गले में मंगल सूतर बांधने वाला लड़का और दिल से चाहने वाली लड़की आजकल तो जमाना ऐसा है कि लड़की नाराज हो जाए तो साथ समंदर पार से भी उठा लाते हैं तो डरना चड़ो ये तो सारी बकवास बाते हैं तुम्हें मुझे पर भरोसा है तो साथ फेले लेने की डेट फिक्स करते हैं आजाओ बात समय भरणा की ने、 भुण पुत्र हिए भूबढ़न पुत्र हनुमान की जेцен कर् er थास कृषे तुम्हारे पर भुण है आरे आठ आज सोंदे मुद्धी घ्ंवान श्युम्हाइए वह उस्क्सले Candis立 लूमंति व्प्त भुण सब्सक्राइब करें दोनों को डिक्स मारना है सब्सक्राइब कुछ परसनल बात करना चाहता हूं आपकी माने अपना सब कुछ बेच कर यह जिम तयार करवाकर आपको दिया है यह सब करेगा क्यों फालतों के तुम यह सब कुछ कर रही हो उसकी समझ में कुछ भी नहीं है उसे शायद तुम पर बहुत जादा बरोसा है बड़े लोगों के साथ रिष्टा जोड रहे हैं तो उन लोगों के सामने अपने बेटे का सर जुकना नहीं चाहिए इसलिए उसने यह सब किया आपके लिए देखे सर आप इतने दिनों तक बिना किसी जिम्मेदारी के जीते आए हैं लेकिन अब तो आप सर थोड़ी सी जिम्मेदारी अपने सर पर ओड़ लीजिए आपकी जिंदिगी में नया कोई आ रहा है जरा उसके बारे में भी एक बार सोच लीजिए इस तरह की बाते आप अ मेरे लिए मेरी पत्मी मुझे प्राणों से ज्यादा प्यारी है अगर उसकी आँखों से एक पूंद आंसु भी निकला ना तो मुझे मुझे सहन नहीं होगा सर पापा पापा उसके प्यार की बुनियात पर खड़े इस जिम को अच्छी तरह से चलाईएगा सर प्लीज किसी भी बात को सिरियसली न लेने वाला वो लड़का उस दिन अपने पिता की बात को लेकर बहुत सिरियस हो गया रात को ठीक से सो नहीं पाया सूबह होने से पहले उसकी तकदीर ने उसके लिए एक सर्प्राइज रेड़ी कर रखा हापी बार्देश दोगे अरे सर्प्राइज यह नहीं है बेटा बाहर है सर्प्राइज कांगराइचैन्स नहीं भाई एपी बार्दे बोल ला है है आंकफिय पह्सक्रेटब्गे मैं अप्रियम् यहां नमस्ते जी आपको एक शूब समाचार देना है जब से आपकी बेटी की मंगनी मेरे बेटे के साथ हुई है तब से उसका सबकूशूबी शूब हो रहा है आपको अगर शादी की तारीक अगर हम चाहते हैं कि छे महीने के लिए आगे बढ़ा दें अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है तो छे महीने कोई बात नहीं जी इंगेजमेंट तो हुई गई है नो प्रॉब्लम और तेंक यू थैंक यू सो मज थैंक यू बेटा तु तो एक गाय तक की रखवाली नहीं कर सकता और अब देश की रखवाली करने जा रहा है विजय तो मेरे लिए पपी लेकर आई हो हाँ अब रहा है मेरी तरफ से यह तुम्हारे लिए बर्दे गिफ्ट है रखवाब अब इस तुम्हारा अब ही तुम्हारा पती बनने वाला हूँ जीम ओपन की है कल के दिन में शादी करके अच्छा संसार बसाने का छोड़ कर बाप के पास जाओ अरे होने वाले पती को अर्मी में भेज रहे हैं कल के दी अकर उसे कुछ हो गया तो मेरा क्या होGO और तो और इस पपी का क्या हाल होगा ऐसे जोर से रोते हुए शूरूती के रेंज में आजसू दिखा कर बड़ा सीन क्रियेट कर दो बास सुनो मेरा आर्मी जाने का प्रोग्रम कैसे भी कैंसल कर दो प्लीज तो इस पॉपी के साथ और तुम्हारे साथ मैं खुशी-खुशी रहे जाओंगा मुझे डाउट है कि हमारी चादी होगी भी तुम्हें सा क्यों बोल रही हो तुम्हें मेरी फामली की जनगन मन सभी होती है कि अगर मैस किया तो इस दनखाना नहीं मिलता अगर ऐसे मैं तो मामी में नहीं गय तो हमारी शादी होगी या नहीं मुझे डाउट है मोसली चांसे की नहीं होगी ऐसी बात नहीं है जानू सोचा था मैं ड्रामा कर रहा हूं लेकिन यह तो मुझसे भी बड़ी ड्रामे पास है ऐसा है तो यह प्लान वर्क आउट नहीं होगा क्या जानू बिल्कुल भी नहीं आखरी मुवेंट में तो कम से कम पार्टी चेंज करो ना प्लीज मा कभी अपनी चेंज नहीं करती यह टाइम जोग करने का नहीं है इतनी सारे लोग तुझे चोड़ने आए नहीं जाएगा तो कैसे लगेगा सुनिए आशिरवाद तो दीजिए क्या आशिरवाद हजारों ल करना चाहते हैं खुश हो जाओ इस एरिया में मेरे बारे में जो कोई पूछेगा ना उसे स्वीट खिला कर खुश कर दो अच्छे से अपना काम करना और पूरा ख्यार रखना दूर से चाटा करना दूर से हो गया हो गया हो पूरी फैमिली लेकर आगे अपनी विदाई के हमारी कोई फैमिली नहीं है क्या ओ बच्चे जल्दी चलो टाइम हो रहा है आप उसी जानते हैं क्या सर बच्पन से ही सोल जा रहे बोल बोलकर पूरे एरिया को परिशान कर रखा था इस नहीं इसके चक्कर में मैंने अपना एरिया बदल दिया लगता इससे पीछा नहीं क्या है और बोस आप है बोस मैंने पहचाना नहीं आपको अभी पहचाना ना आप दूर खड़े तरह नहीं इसले पहचान नहीं पाया बोस अफर में जाने से पहले पूरे परिवार का अश्राद लेना बहुत जरूरी है बहुत अच्छे से गुजरता है देखो मैं भी अलो जालो जालो यह पगाड बाई बाई गबाई अप हाना आपना छाना मेटा अपना ख्याना रहा है और अबाई यह पाई जाओ कावेरी सुबू के सामने तू बजा रहा है सब लोगों को अलट रहना है सबी लोग अपनी कॉफी टी लेकर अपनी सीट पना कर बैठ जाए क्यों क्यों थे जाए अपना इस्टेशन नहीं है आपना इस्टेशन बहुत दूर आभी आराम से सो रहें तो मैंने सोचे आपको क्या डिस्टएब करूँ इसनली आपको नहीं आपको नहीं है क्या कहा भी जोड़ा मुझे जिन चुछ शुद्या प्रमत जाए जिए अरे वो लड़की बेचार इतनी चिला रही है जाओ जाके बचाओ उसे अरे जरा उसकी शकल तो देखो कितना डरावना है दिखने में बिल्कुल चंबल के डाकू की तरह लग रहा है पुलिस वाले कुछ नहीं बोल रहा है हम लोग क्या करेंगे भाई तो फिर अपने सोल्ज कोई सोल्जर हो तो इसको बचा सकता है एक कोशिश करके देखो भाई अगर मेरे सामने कोई भी आया तो उससे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा अलो हमारे भी हाथ पर इंपोर्टन्ट है चाहो तो तुम ही जाकर बचा लो हाँ अभी रेल विस्टेशन पर हूं आधे घंटे अधे जोड़ूंगा ठीक से समझा देना हम से टकराएगा तो वह बचेगा नहीं चुड़ो आधे नीचे करो ए बच्चा तु जानता है किससे टकरा रहा है कावेरी सुबू का दूसरा नाम मौत है मुर्गा छिलाता है तो सुबा होती है बिल्ली चिलाती है तो अश्युब होता है लेकिन जब यह सूरिया अपने उंग्लियां बजाता है तो सामने जो भी खड़ा है उसका नसीब हमेशा हमेशा के लिए खराब हो जाता है और आदो इस से बोस, गेट इंसाइड, मैं बार गियुकर आओ, अथो, पूरी सटक गई है मेरी, हे, काट रूगाटो पंक डियुकर अणियुकर अे Hack! बाड़ा उसे जाओ चल चल सॉरी भाई लेकर जाए बॉस ऐसे ले जाए या ऐसे ले जाए या फिर ऐसे ले जाए मुझे कोई दिक्कत नहीं है सॉरी बॉस वो उठे गाया नहीं है आराम से सो चुका है थैंक्स की जरूत नहीं है अरे पॉपरे मेरी ट्रेन निकल रही है एनिवेज बाई ए उठो आखे खोल कर देखो उठो सुन रहे हो ना देखो मुझे तुम पूछ रहे थे ना मेरा प्रेमी कौन है प्रेमी कौन है तो गौर से देखो ये है मेरा प्रेमी हाँ मैं इसे ही प्यार करती हूँ कौन है ये लड़की क्यों इसे अपना लवर कह रही है इन दोनों के बीच में कौन सी लव स्टोरी है ये ऐसे स्टेक उस सवालों के जवाब आपको मिलेंगे आफ्टर अस्मान प्रेम अरे आप है कौन और मुझे अपना लवर क्यों बुला रही हो और वोलो कौन थे आप से ही तो पूछ रहा हूं रुकिए रुकष् तो अब कहां गई है मैडम मैडम है मैडम है और यह क्या कर रही हो सुसाइड कर रही हो अरे मेरी बात मानों आज मेरे बारे में तो सोचो अगर आपका कुछ भी हो जाए तो औरे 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 जरा सोचो तो मुझे तो सब के सामने लवर बोल दिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो सब लोग ऐसा सोचेंगी कि मैंने तुम्हें धक्का दे दिया और मुझे फांसी हो जाएगी अगर आपको कुछ प्राब्लम है तो मैं मदद करूंगा ना आपकी प्राब्लम है आपकी मेरा नाम हनसिका है यह आशु पोच कर भी बता सकती हो ना पहले आशु पोच लो आसपास के सौग आवो में से सिफ मेरा ही खांदान है जो गरीबों की मदद करने में विश्वास रखता है हमारी और शेर खांदार की दुश्मनी है फिर भी मैंने उस खांदान के लड़के से प्यार किया और वह लड़का मुंबई में काम करता है मैं भी मुंबई ही जा रही थी घर से भागका स्टेशन पर तो आगी ट्रेन एक गणटा लेट थी और मेरे घरवालों ने मुझे पंकड़ लिया अगर घरवालों को यह पता चल गया कि मैं उस तब तक अपने फ्रेंड के पास जाके रहो अच्छा बस एक हफता रुख जाओ अपने फ्रेंड को सारी बाते बता दो और उसके बाद अपने लवर के साथ रहना चाहिए एक बार अपने लवर के बारे में तो सोचो मैंने ऐसी बहुत सी केसे हैं मेरा एक्सपरियंस मैं तुमको बताता हूं जरा सुनो अभी तुम्हारा अपने घर जाना ही बेटर रहेगा अभी चली जाओगी तो भागी हुई लड़की वापस आगए यह सोचकर खुश हो जाएंगी सब और एक हफते के बाद थिर से भाग अरे एक हफता पहली तो भागी ती अभी वापस भाग गई उसकी तो आदत है भागने की ऐसे सोचकर सब लोग चूप हो जाएंगे और नॉर्मल हो जाएंगे देखो टेंट में फॉर्स टाइम होते हैं तो बहुत दुख होता है लेकिन बार बार फेल होते हैं तो कुछ न भगवान ने आपकी लाइफ में आपको लास्ट लाइफ लाइन दी है और थोड़ी देर लेट होगा लेकिन मुझे डाउट आया है पहले उसे क्लियर करो पहुंचने से पहली ही डाउट है अचा ठीक है पूछ रोड़ पर एक लड़का इंटरव्य के लिए जाता है और ए तो अपने वाले को बचाना मनुष्य का दर्म है बचाने में उसके लाइफ बरवाद होगी उसका क्या ममी देख बैटा अपनी जिंदगी बनाने के लिए भगवान हजारों चांस देंगे मगर दूसरी की जिन्दगी बचाने का हमें सिर्फ एक पी चांस मिरता है तो मरने वाले को बचाया तो बॉर्डर पर गन पकड़कर जो देश की सेवा करने के लिए खड़े होते हैं उनकी जितना पुर्णे मिलेगा क्या अफकॉर्स और तुम्हारा लवर भी सेफ ठीक है ना सुनो गाउं का नाम क्या है लक्षमेंट तीर्थ मैंने बोला थाना कि मुझे जमीन दे दो तुम्हें पैसे मिल जाएंगे लेकिन तुम लोगों को पाच्चर भी चड़ गई है मैं वादा कर चुकाँ कि इस जमीन पर एक फैक्त्री खड़ी होगी और हमारे खांदान का किया हुआ वादा कभी टलता नहीं है दस दिन का वक्त दे रहा हूं त्योहार खत्म होने के बाद समीन दे कर पैसा ले जाओ हमारी जमीन नहीं चाहे कुछ भी कर लो है भगवान के सामने तुम उची आवास में बात कर सकता है लेकिन मेरे दादा के सामने कभी नहीं कर सकता क्योंकि भगवान तुझे माफ कर सकता है लेकिन में नहीं करूंगा छोड़ दे अच्छा मैडम तुमको लव कैसे हुआ तुम्हारी लव स्टोरी तो बताओ समझो तुम्हारे घरवालों ने मुझसे पूछा कि तुम दोनों का लव कैसे हुआ तो मैं क्या बोलू इसलिए इंफॉर्मेशन होना जरूरी है अगर तुम्हें नहीं बताना है तो जान दो मैंन से सुनों फर्स टाइम कॉफी डे में देखा नेक्स टाइम बस में देखा थर्ट टाइम बस टॉपर देखा वगर तुमने देखा ही नहीं एक बार वारिश आ रही थी तो मैंने तुम्हें चाता दिया दूसरी बार बैक छोड़कर गई थी तो मैंने तुम्हें बैक लाकर थोड़ी दूर चल कर जाना होगा क्या बात है तुम्हारा गाउं तो कलर्फुल लग रहा है यहां मेला चल रहा है क्या ओ कौन से भगवान का लक्षमी नर्सिम्हा स्वावर्ण सिंग निवास और कमाले यहां तो कोई दिखी नहीं रहा है पूरा खाली खाली लग रहा है इतनी बड़ी हविली लेकिन कोई रहता है कि नहीं इसमें कि अपाजी वह आ गया वह आ गया अरे कौन आ गया कि अप्काई शिनी मुसा पकलो छेफ कि अपाल। माकोंंस्य है उच्टर肆 आप तादा जी अब आप जी के स्वागत में जय यह यह इस वक्त यह क्यों आगए तरह आप मेरे लिए भगवान की तरह आए हैं अब को आने में दो मिनिट भी देर हो जाती तुम पता करेक्ट टाइम पर आकर आपने मेरी जान बचा ली थैंक्यू सो मच सर मैं चलता हूँ है उन्हें रोकिये ना सर आप लोगों का इतना बड़ा दिल होगा मा कसम मुझे पता नहीं था मैं तो पहली बार देख रहा हूं सर इन्हें रोकिये ना सर आप से रिक्वेस्ट प्लीज जिनको गर नीचे करने के लिए बड़े घर वाले जो लोग होते हैं वह अपनी बेटी से बहुत प्यार करते हैं तो ऐसे भगा कर ले जाना गलत बात है यह मुझे बात में पता चला सर इसलिए मैं आपकी बेटी को वापस ले आया हूँ भगवान के लिए मुझे शमा कर द हाँ कौन वही सर जो आपके दुश्मन है वह लोग हाँ सर चार पांच लोगों से मैंने पुछा तो आप लोगों से भी वह ज्यादा स्ट्रॉंग है यह तो नामुम्किन है आप फोन करके बोल दीजिए मैंने आपकी बेटी को घर लाकर चोड़ दिया है आप लोग आपस म जाओ इधर आओ हमारे घर की बेटी किसके साथ जीएगी किसके साथ घर बसाएगी इसका फैसला करने वाले आम है तुम दोनों का प्यार मुझे मन्जूर है जाओ अंदर ससुर जी आपने ठीक नहीं किया अगर आपको आने में थोड़ी देर होती तो मैं उसे शूट कर देता चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपनी बेटी की शादी उससे नहीं करूँगा नहीं करूँगा नहीं करूँगा अपने घर का कपड़ा अगर काटे पर गिर जाए तो उसे संभाल कर निकालना ही बुद्धिमान का काम है वो छोड़कर जाने को तैयार है और अपनी बेटी के रिष्टे की बात्चित भी हो गई है तो हर खत्म होने तक चुप-चप बैठे रहा हां खाना खा लिया हां खा खाना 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 अरे भाई ये सब क्या चल रहा है इसे भोवी क्रेडा कहते हैं वह जो मटका है उसे जो मादमी पहले फोड़ेगा उस गाउवाले का सारा हक मिल जाएगा ये इतना भैंकर तरीके से क्यों बता रहे हो भाई ये बात और भैंकर है कैरेक्टर में इतना डरा रहे हो यार कमा ले हुआ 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 है दो बुझ में आज रुझ सूरी कि अरूज। कि अरूँ कि अरूँ जड़िए सुख था रुरूब इस बार भी शेर खांदान का लोग जीते हैं अरे रेफरी भाई ये युद्ध कैसा ये कैसी दुश्मनिये को समझाओ यार बहुत बड़ी कहानी है बेटा तो वो कहानी छोटी करके बताओ ना करीब ठेड़ सौ साल पहले पुराने मैसुर शेहर से दो प्रतिष्ठित खांद और दूसरा खांदान था जमीदार शेर खांदान सिंग खांदान के लड़के की शादी जमीदार शेर खांदान की लड़की से होई चिंग पैदा हुआ है शेर पैदा हुआ है हाँ ठीक है हमारे अपाजी के तीन बच्चे थे एक लड़का दो लड़की उनका बेटा भगवान का रूप जनता की सेवा ही उनका धार्म और जमिदार का भी एक बेटा और एक बेटी बेटा विदेश से अपनी पढ़ाई पूर करवाना चाती थी मगर ऐसा नहीं हो सका अमाजी की बेटी ने अपनी सारी बाते भाई को बता दी वो धर किशानची से बहुत PYार कर दी भाई यह सारी घटना उसकी माँ के सामने वही जिसदमें से उनकी मोथ हो गई वही रुझजाओ आगए मत बना, मेरे घर में जिराग जलाने का वादा किया था तुमने लेकिन मेरे पूरे खाणदान को खत्म कर दिया, तुम तो न्याय करते हो नौ खो इसका न्याय करो न्याय को भगवान मनने वाला खांदान है हमारा, हम न्याय से पीछे नहीं अटते, इसी पल से हमारे दोनों बच्चे हमारे लिए मर गए, उन्हें काओं से तड़ी पार कर रहा हूं, अपनी जायदात का आदा हिस्सा मैं शेर खांदान को दे दूँगा उस दिन से भाई और बहन का रिष्टा तूट गया, सारे संबंद बिखर गये, बेटा उसके बाद कहां चला गया कुछ भी पता नहीं चला, उसके बाद गावाले हमेशा आपस में जगरते ही रहे, सारे संबंद खत्म हो चुके थे, लेकिन इस जमीन में किसी तरह का कोई रक सब्सक्राइब करने वाले, यह बताओ काम क्या करते हो, कॉफीडे में काम करता हूं, कॉफी डे में सप्लायर, बरतन, सुन लिया न, तीन सो घर वाला बड़ा खांदान है हमारा, इस सामराज्य का दामाद बनने वाला कॉफी सप्लायर बरतन घीसने वाला है, अपनी बेटी की शादी मैं इससे नहीं होने दूगा, और नहीं इसके साथ मैं खाना खाऊँगा, कोई भी खाना नहीं खाएगा, यहीं लड़का मिला था इसे, चलो सम यहां से, I'm sorry कोई बात नहीं हम किसी की इज़त करे या ना करे लेकिन खाने की इज़त तो हमेशा करनी ही चाहिए दुनिया में हर इंसान कमाता है तो किस लिए कमाता है खाने के लिए ही न नो प्रॉब्लम तुम खाओ न तुमने अपने लवर को फोन किया था हाँ आपाने के तुमने विए थाने की श्यों प्रॉब्लम तुमने खाने करे जहीं में है झालो बंदये के वी बंदय अबी रहाँ कि तो सौने के ना आ पज़ Around This City भेकिने Clearly अबेती की में है अब अब यह सब चल क्या रहा है हमारे गाओ की कुछती है यू में डबलु डबलु एफ यह जीतेगा वही बाल की उठाएगा ओहो पुछ चौड़ना ने उससे मुझ कम यहें थीरे काओ मुझे का बहून अ कि बाद को यो ख़ब आ टास कि नपाल का रखकत अएंग हुआ जए 만들어 खाना खाते समय मैंने आपका बहुत दिल दुखाया मुझे माफ कर दो कोई बात मुझे रखाद कोई नहीं है कोई उस सामने आए यह राजा खांदान का कारिक्रम है तुम फटे वे क्रफणे कर आए हराएगा अव्याइगा हराएगा तुम्से हमारा यह हां तुझे धूल चटाने के लिए मेरा यह सिंग हा रहा है सिर्फ मेरे खांदान की लड़की से प्यार करने से कुछ नहीं होगा इस घर का मान सम्मान भी तुझे बचाना होगा अगर तुम जाकर उससे नहीं लड़ोगे तो मेरे ससुर जी की इजट चली जाएगी और उन्ह मैं लड़ूंगा आपकी इजट बचाऊंगा आजमाओ आजमाओ चिंदा मत किजिए ससुर जी वह जीतेगा अरे डारा क्यों राए यार कोई तुझ दर्मादा को नूं अरे के बार रहे यार को दाओ ना तूहीं जीतेगा अरे अरे बच्शाओ न कुच्छ화 देना आपकी एंपकी तुम ज्यागा आजितेगा आपके पार अन्याफ उससने की पालेंश जाएग। भाईया भाईया उठो ना प्लीज भाईया उठो ना उस भगवान को हमारे गाम वाले उठाए ऐसा चाहती हूं मजाओरे न गाता ह技 जए अन्हाँड मासुटे नहां ना उस सी इंद हुगना मैं दो, वह आ लुगं मैं कर दोुगन ह moral गई आजा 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 यह हमारा अम्रितेश्वार स्वामी का मंदे यह क्या यहां कोई ना खेल शुरू होने वाला है किया यह भी एक निया खेल है गेम के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी होती तो मैं भी तैयार हो जाता ना अब तो मैं एकड़म में हूं सामने वाले को सीधा गिरा दूंगा यह यह तो केले का पत्ता ले जा रहा है शायद बाजू में शादी का प्रोग्राम चल रहा होगा तो आपकी और यह क्या बोल रहे हो यार किस से पूछ कर रखी है यह पागल हो गयो क्या सब मिलकर मुझे सूली पर चाड़ाना चाहते हो मुझे तो पहली समझ आना चाहिए था कि तुम लोग कुछ ना कुछ तो मिस्टेक करने वाले हो नया कपड़ा पहना दिया और त्योहर है रिवास ऐसा बोलकर बिल्ट अपने रहे हो क्या तुम लोगों से बात करके कोई पाइदा नहीं है पहले उस लड़की को ढूंड़ना होगा है सच में बहुत अच्छी लिए मैं बाद में मिलती हूं अरे तुम भी मुझ पर क्या अन्याय धा रही हो ताजमेल बनाने वाले के हाथ काटने जैसा लग रहा है तुम्हारे प्यार की हेल्प करनी के लिए आया था मैं देखा जाए तो अपनी मंगनी का नाम सुनते यह मुझे अभी नहीं करनी जित करके अरवाजा बन करके कुंडी लगा कर रो रोकर बेहाल होने की बजाए उल्टा इस तरह श्रिंगार करके मेरे सामने कड़ी हो लड़का तो बुद्धू है लगता है बली का बकरा बन गया है तुम तो मुझे बसाना चाहती हो ना लेकिन मेरे तैयार होने का कोई सीन नहीं है किसी दूसरे की प्रापर्टी का मैं की ओनर बन जाऊ हूं मैं तो अल्रड़ी एंगेज हो चुका हूं यह रहां इंगेजमेंट रिंग अगर चाल तो यह सारे सवाल मुझे तुमसे पूछने हैं यह बताओ तुम्हारी पहले ही एंगेजमेंट हो चुकी है तो ऐसा ड्रेस बहूं पहन कर फिर से इंगेजमेंट करने आए हो आखर तुमने समझ क्या रखा है यह मर्द लोग चाहिए जितने कर लेते हैं क्या मैंने आपसे खाया था उस प्रतियोगीता में जीतने के लिए आप परिशान करने के लिए हैं सच कहाना मैंने अब मैं सुसाइड कर लगता है तुमसे बात करनी है क्या बात करनी है कमाल हमसे पूछे बिना एंगेजमेंट रखेंगे तो मैं कर लूंगा क्या कैसे नहीं करो गए मैं शादी के लिए मान गया यही बड़ी बात है अब क्या सब कुछ हम तुमसे पूछ के करेंगे कुछ नहीं ससुर जी इसके नौक पेक मखी बैठी वी थी बस वही उड़ाने के लिए मैं कह रहा था कुछ नहीं सर जूट बोल रहा है क्या हुआ बेटा कुछ नहीं सर में आज के देखो अगर अभी मैं गुसा हो जाऊंगा तो तुम्हें प्राब्लम हो जाएगी अब तक जो भी कियाना वो साब व्यर्थ हो जाएगा इसलिए अंगुठि बतल दी तो शाधी तो नहीं हो जाएगी नई तुम भी दिल में कुछ मत रखर और जाते दुंगा वो आएगा तो उससे दे दे ना आज के जमाने में तो रीती रिवात से होने वाली शाधी बी टूड जाती है तो सिर्फ एक रिंग की वज़े से इंगेजमेंट नहीं हो सकती है ना जब दिल से दिल मिलते हैं तो रियल इंगेजमेंट होती है अब जी की पूती के मंगने के खुशी में बेटा ये इस मंदिर का पुराना रिती रिवात है इस नंदी के बीच से स्वामी का दर्शन किया तो जिन्दगी बर खुश रहोगे ऐसे इस मंदिर की वर्षु से माननेता है अगर ये सब मेरी लबर को पता चल गया तो पता नहीं वो कितनी नाराज हो जाएगी बखलह आएखलगा पस्वानं वर्शाइब। बTI्खलग место है वर्षुरत M Innovation S वर्फुरत M sweater K paddle है façon hypothesis हख बर्फाजब। क Remember कृ debating आर्फim Smart armor का इसा उत sogenик का प्योडरे है ए्वार्फ का से मिन्त हम प słuchाए दोरी बेटी मेम्स आपकी फ्रेंड तुले का नाम सूरिया है मेरम ओ हाई नमस्ते क्या है यह मैं जो चाहती हूं तुझे भी वही चाहिए हां मैं क्या करो तुम जो भी चाहते हूं वो मुझे भी सूट करता है आहां कॉंग्राट्स कि तुझ में आकर मिलना ही है हम सब की नियति मेरी जिन्देगी में अभी रामायन शुरू होने वाला है और मुझे यहां बैठकर महाबारत देखना पड़ रहा है यह भी आ गई कैसे समझाओ इसे तुम खुश हो नहीं यह पूछ रही हूं मन चाहिए चीज मिलेगी तो खुश कैसे नहीं होगी जब कॉलेज में थी तब बिना पूछे मेरी बुक्स लो जाती थी सिर्फ बुक्स ही है यह सोचकर मैंने जाने दिया मेरी पसंद की हुई सा प्रेंड है कोई बात नहीं पहन कर दे देगी पर अब तो तुमने हद ही कर दी मेरे ही बॉइफ्रेंड को पचा कर उसे इंगेजमेंट करके तुम उसे महाभारत दिखा रही हो खुश क्यों नहीं होगी मुझे बता दिया होता तो मैं इंगेजमेंट नहीं करती पर कोई बात नहीं तुम्हें तो आदत है ना मेरी पसंद की हुई चीजों को लेने की चीज मैं चीज हूँ अभी और क्या-क्या सुनना पड़ेगा तुम दोनों में प्यार केसे हुआ अपनी लव स्टोरी बताओ प्लीज बताओ मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ अपनी लव स्टोरी बताओ उसे फर्स यह मुझे कॉफी डे में दिखाई दिये उसके बाद बस में थर्ट टाइम बस टॉपर दिखाई दिये पहले तो मैंन कहा तो इसने प्रफोस किया तुम्हें पूरा खतम और ओए इसने तुम्हारी लव स्टोरी पुछी तो तुमने मैंने जो बूलो वह क्यों बताया और क्यों मुझे इस तरह फंसा रही हो आज तक फ्रेंशिप के नाम पर सैटरफाइस करती आई चलो आज इससे भी तुम्ह कुछ हो है घटव और गोरी कि बेभी बेवी इसने चलों अने जैसर खुछ भी नहीं हुआ है सच कहरा हूं मैं सब बता दूंगा ना तो तुम समझ जाओगी ए मैं सबकुछ समझ चुकी हूं कुछ ताने की जड़त नहीं है आमी जाने का बाहना कर यहां कर लींगिजमंट कर ली तुम्हारे नंबर पर करके मैंने बॉल ट्राइ किया था लेकिन मुझे तुम्हारा नंबर भी तो याद रहेगा नंबर छूटे कहीं कि इतनी मुश्किलों से मैंने अपने घरवालों को मनाया था और तुमने मेरी प्यार से पहना आई हुई मैं उसे कैसे गुम कर सकता हूं मैंने तो अपने जेब में रखी है यह देखो लड़कियों की पीलिंग साथ ऐसे कहते हो जब मेरे प्यार से दिये हुए पापी को तुमने लेने से इंकार कर दिया मुझे समझ जाना चाहिए था तुम्होरा पर आमने विश्वास ही नहीं है क जल लेकल बेबी अपधी कर देखो लोगा प्रेंडशिप और यह दिसपॉंटेद लवर तुम्हारी इजट को वोलसेल में जाकर बेच दो गया है जाए जैसा मेरे साथ हुआ ना जाहिए नहीं जाहिए पूरी दुनिया को बदाओंगी तुम्हारी इजट को अटुम्हार जाहिए अरे आसमान में देखर रहे से नक्षटर किन रही हो अरे कुछ तो बोलो मेरी लाइफ खत्र में भलो ला इसे उसके साथ क्या बात कर रहे हैं मेरे साथ बात कर मैं बैठी हूना तेरे सामने लोगें इंगेजमेंट कैसे की यह बता मुझे लोफर नो बैड वर्ट यह तो गल न बात है गोरी होने बाला पती को ऐसे नहीं बोला कर दे लृण है लाव यू पती काउंट करें वन गौरी तुम्हें कैसे समझाना है यह मैं बहुत अच्छे से जानता हो अच्छे से जानता हूं अच्छे से जानता हूं मेरे सामने तुमने इसे किस किया जब मैं नहीं रहे हुगी तब पता नहीं तुम नीचे बेट तो इसे दे दिया शब्सक्राइब मैं न्यूज चैनल वालों को बिलाओंगी है हाई गुड मॉनिंग अरे बैग लेकर कहा जा रही हो गाँ जा रही हो अरे त्योहार हो जाने दो दोनों साथ में चलते हैं तुम यहां पर रहो तुम्हारी ससुल का घर है मेरा नहीं यह बहुत ज्यादा हो रहा है इस खेल को रियक्शन ही नहीं हो रहा है अब तुम्हारा लवर कब आने वाला है यह बताओ इसे हां गौरी इसमें इनका कोई दोश नहीं है घलती मेरी है मैं शेर खांदान के लड़के को पसंद करती हूं उसका नाम संजय है मैं फ्रस्टेशन में सुसाइड करने जा रही थी तो यह मुझे बचा कर यहां ले आए संजय के मुंबे से आते ही मैं उसके साथ चली जाओंगे अब सुन लिया ना समझ गई ना और अब तो मुझ पर यकिन आ गया ना और मैं तुम्हें चोड़कर कही नहीं जा सकता यह पता चल गया ना अरे हंसी का तुम्हारे लवर को फोन बता मुझे मारो दादी आप जोर से मारो हां मैंने सब छूट बोला है मैं किसी को नहीं चाहते हूं मैं जान बूच कर नाटक करके इसे यहां लेकर आई हूं मगर मेरे लिए नहीं आप लोगों के लिए इसे आप लोग क्या समझ रहे हैं यह आपके बेटे का बेटा आपका पोटा है विचे सिम्मा रुद्रप्रताप जी का इकलौता बेटा सूर्य रुद्रप्रताप यकिन नहीं हो रहा है ना दाधी मैंने पहली बार इसे इसके इंगेज में मिले खाता इसके माता-पिता की बाते मैंने सुन ली थी सिंह खांदान कितना बड़ा है जानती हो इतने बड़े खांदान का लड़का है यह उन लोगों को बिना कुछ बताए तुम यह मंगनी कर रहे हो यह बात मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रही है आपको मैं हजार बार कहा चुकी हूं ऐसी बाते मत कीजिए वो मेरा ही बेट किया था उसी दिन से वो मेरा बेटा है मेरा अपना बेटा है मैं अपनी मर्जी से उसे नहीं भेजूंगी अगर वो चाहे तो तुम उसे ले जा सकती हो रोज उस फोटो के सामने आप शबरी के तरह इंतजार करती है ना अब वापस आने के लिए आपका बेटा नहीं रहा ह इसलिए मैं आपके पोते को लाई हूँ इसके पिंदाने जो गलती की थे उसकी वज़े से आज तक दो खांदान नरक में जी रहे हैं वो देखने के लिए मैं इसे यहां पर लाई हूँ जब यह प्यार करने वालों को मिलाने के लिए रिस्क ले सकता है तो अपने लोगों क मुझसे गलती हुई है माँ बहुत बड़े गलती हुई है मुझे माफ कर दो माँ अब उस गलती को मैं ही सही करूँगा और अगर मैं यह काम नहीं कर पाया मा तो मेरा बेटा आकर करेगा सुर्याइब मेरी बात तो सुर्याइब तो यहीं रुको मैं तो जाओगा नए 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 लाइफ में जितने भी लोग मिले सारे के यह सारे फ़साने वाली मिले छी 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 क्या कर्में मेरा सुरिया सुरिया सुनो तो हलो आंटी एक मिनिट सुरिया तुम्हारे माघा फोन है हलो सुरिया मुझे पाफ कर दे बेटा इतने दिनों तक तुझसे जूट छेपाने के लिए वो लड़की जो भी कह रही है वो समसच है तुझी कांदान का बेटा है मैं तुझे वहां नहीं वेजना चाहती थी बेटा तेरी तक्दीर खुद तुझे वहां लेकर गई है अब तुझे अपने पिता का एहसान चुकाना है अगले चार दिन तक तुझे उस पिता का बेटा बनकर जी उस दादी का पोता बनकर जी नहोगा बेटा उस स्वंश का उत्तरा धिकारी बनकर जी उन दोनों परिवार को एक कर दे बेटा अब तेरे बाहर रहने का सिर्फ एक उद्देश है यही तेरा करताव्य है और तुझे ये पूरा करना ही होगा बेटा कि अन्सिका जी मुझे अपने घर में लेकर चलो कि अगर आप खामोश रहेंगे तो कैसे होगा उन लोगों ने मंदिर की जमीन भी नहीं छोड़ी आपके अगर आप खामोश रहेंगे तो कैसे होगा तो कीजिये मालिक कम से कम उनसे बात तो कीजिये ठीक है बहुत-बहुत भथ भंवाद मालेक चलो भाई मैं हॉस्पिटल से बोल रहा हूँ दादा जी हॉस्पिटल में है मा यहां से वहां तक जो भी जो हो मा दादाजी होस्पिटल में है बेटा मा बादा होस्पिटल में है मैं और दादा जी उन लोगों से मिलने के लिए गए थे और आज जमिनदार किसी से भी नहीं मिलने वाले है अहां अरे मालिक मेरी वज़े से आपको आना पड़ा मैं बहुत शर्मिनदा हूं मुझे माफ कर दीजिए कितनी बार कह चुका हूं कि हमारे रास्ते में मत आया करो आज आपका टाइम खत्म हुआ का मिलेगा वहां उनके गांबते वहार है वहीं पर होगा वह इस शक्ती पीट में बैठकर सर पे हल्दी का पानी डार कर रुआ अच्प्र में जो भी मन्नत मांगेंगे तो देवी उसे पूरा कर देती है देवी मा आज तक मैंने आप से कुछ भी नहीं मांगा इतने सालों बाद मेरे एक दादा है ये मुझे पता चला उनके प्राणों की रक्षा करना बस यही इच्छा है कुछ टी में जीत गया तो सारी दुनिया जीत जाएगा इस बात के भ्रम मैं मत जी किसी आदमी से पंगा लेने से पहले वो आदमी कौन है कहा कहा है उसका खांदान क्या है ये जाना जरूरी होता है पूरे गाउं वाले हमें शेर खांदान कहकर बुलाते हैं सालों से हम लोग यहां पर राज करते आ रहे हैं पूरे गाउं में हमारे सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता इतना ही नहीं पूरे राज में तुझा कर किसी से भी पूछेगा ना तो हम लोग कौन है तुझे मालूम चल जाएगा लक्षमे नई बेटा पीछे अट जा तेरे खांदान के बारे में पूछो तो तुझे बताना पड़ता है लेकिन मुझे देखते ही लोग समझ जाते हैं चीते के पास तेजी होती है शेर के पास गंभीरता होती है सिंग के पा आस तीनो चीजें हैं मेरे गाओं में मुझे ऑफ घर कहते है अगर तुं सोचने वाला बेटा भी सोलडर है दादा-दादी के बारे में सोचने कि बॉर्डर पर जाने वाले इंसान को भगवान ने यहाँ पर काई को छोड़ दिया डिसाइड हो गया है मुझे तो बस युद्ध करना है चाहे वहाँ हो या फिर यहाँ पर अब तू तयार हो जा बेटा तू ही पाकिस्तान मैं हूँ हिंदुस्तान बॉर्डर तुम पार मत करना मैं ही पार करूँगा जाओ आजा पारिज प्रट गुरष लिमाँ अच्खवद्ध baix बाव नयाँ प्रवारी बढ़ करना अब करना अबारा इंग एंग में एंग करेंगा थाल नहीं एंग है है अब है है आए है है दो कि आदेब आप अधिन वुरेकाव नुटेव है आपको है करना देश्रथी दो याद रहती है लेकिन किसी को डेथ डेट पता नहीं होती, लेकिन तेरी डेथ डेट मैं बताता हो, जब तक वो सांस लेते रहेंगे, तब तक तेरे जान की वैलिडिटी है। जिन्दा रहोगे तो कही और भी प्रपर्टी बना पाऊगे, ये जमीन के पेपर किसानों को दे दो, ओ किस्ती में हवारी आदमी को हराने के बाद ही उसे खत्म कर देना चाहिए था, उसे छोड़कर बहुत बढ़ी गलती हुई, इसको मारा उसने, उसकी इतनी हिम्मत हो गई है, शेर खांदान का नाम सुनते लोग डड़ने लगते हैं, सब लोग अपना सर नीचे करके बात करते हैं, उसने सर उठाने के हिम्मत कैसे की, उसकी गर्दन काट कर अगर इस दरवाजे पर उसकी गर्दन नहीं टाएंगी, तो मैं शेर खांदान का बेटा नहीं, आजाओ विक्रम, त्योहार तक रुख जा, उसकी मौत मैं भी देखना चाहता हूँ, मेरे खांदान को बचाने के लिए तुम्हारे अंदर सारे गुण मौजूद हैं, इसलिए मैंने अपनी पोती की शादे तुमसे करवाने का फैसला किया, मगर तुमने सब के सामने मेरे खांदान इनको लज्जत कर दिया, उस समय जो वो छोटी सी गलती हुई थी, उसकी वज़से आज तक दुखी हूँ, अब फिर एक और गलती करके, ऐसा मत करो कि मैं अपनी मौत तक दुखी रहूँ, इतना ही रहने दो, फिर कभी ऐसी गलती मत करना, जाओ, कल सुबा में यहां से चल करनी उम्र है तुम्हारी है, 24, 24 इस एच में तो लड़किया पब, कलब, बॉइफ्रेंड इस तरह से इंजॉय करती रहती है, और तुम्हें देखो तो तुम्हें दादी भाई इन सब को मिलाने में लगी हुई हो, तुम्हें इतना सीरियल की तरह और एक्टिंग करने की को कोई जरूरत नहीं है, कैसी बात कर रहे हो तुम, जब से तुमसे प्यार किया है, कोई गिफ्ट मांगा है क्या, नहीं ना, तो इसे ही गिफ्ट मान लो, प्लीज यार, मेरे लिए इतनी हेल्प कर दो ना, वो लोग कौरा लोग है, यह पांड़ो लोग है, और मैं श्री कृ क्या करना है, बताओ, कुछ नहीं, कल से चार दिनों तक तुम दोनों को मुझसे बात नहीं करनी है, क्यों, इतना बड़ा लॉकर ओपन करने के लिए छोटे से पिन की जरूरत पड़ती है, उसी तरह बड़ी समस्या का कोई छोटा सा सॉल्यूशन होता है, जो शक्ती से नह हुआ है, तो प्यार से ही उसका एंड करना होगा, या बेबी, वो भी मेरे स्टाइल से, कौन है वो लड़की, यह शेर खांदान के लड़की है, यलो, आम को देखकर खाना चाहती हो, तो उसमें कोई गलत बात नहीं है, एक्सप्रेस करना सीखो, मेरा भी आपकी तरह सेम क्यारेक्टर है, इसलिए एक्सप्रेस कर रहा हूँ, तुम्हें पहली नजर देखते ही, मुझे तुमसे प्यार हो गया, लवेट फसाइट, आपको पसंद करता हूँ, तो आपको पसंद करता हूँ, तो आपको भी मुझे पसंद करना ही है, ऐसा तो कहीं लिखा हूँ नहीं है, जस्ट एक्सप्रेस कर रहा हूँ, सच कहूँ तो हंसीगा से मैंने अपने मर्जी से एंगेजमेंट नहीं की थी, मुझे धोका देकर एंगेजमेंट करवाई गई थी, यह क्या कहने है आप, आरे मैं सच कह रहा हूँ, क्या हूँ, समझाई मुझे बताता हूँ, फ्रेंट्स, मैं दूसरे लड़के से प्यार क करो, ऐसा बोलकर मुझे इमोशनली लॉग कर दिया, और लवर्स का प्रोब्लम सुदकर तो मैं पहले ही बहुत स्यादे इमोशनल हो जाता हूँ, जो भी मुसीबत आने दो, लवर्स को खुश रहना चाहिए, ऐसा सोचने वाला मैं कैंडिडेट हूँ, और देखो ना मेरे स इधरा, क्या है, बहुत एख, अंसिको, जिस पीट से वो जा रहा है, लगता है आज तो उसे पटा ही लेगा, नहीं, गाओ की लड़किया बहुत स्टॉंग होती है, इतनी आसानी से नहीं पढ़ती, नहीं, तू उसकी बारे में नहीं जानती, वो बहुत स्मार्ट है, डाय है, जिक, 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 है, हाँ, आ लव यू, प्रपोस कर रहा है, शॉक मत हो ना, मैंने आपको आईलोब भी बोला तो आपको भी मान लेना चाहिए, जुरूरी नहीं है ना, जिस्ट, एक्स्प्रेस कर रहे हो ना, यह सारी बातें दिल पर मत लगा का हाथ चाहिए, मैं आपकी हासी देखने के लिए बिताब हूँ, तो स्वीट, मैंने कहा था ना, वो से अपने डायलोग से पटा ही लेगा, तैंक यू, जानू, यह कमर बंद बहुत अच्छा है, जुमका भी, तैंक यू, लक्ष्मी के जैसे ही दिखती हो, अचुडिया, अच्छा है, अरे वो तो सूपब है, सूपब, सूपब, बहुत थांक्यू, ओकी, बाइ, बाइ, गल मैं गाउं के बाहर पहार के बीछे तुम्हारा अनिसार करूगी, इसकी तो, इसे तो, इसे तो, रहे, जोड़ को, चोड़ को, क्या है, फ्रेंशिप इस बेटर दन आए तुम लेट आओगी सोचकर मैं भी थोड़ा सा लेट आगया जल्दी आओगे सोचकर मैं भी थोड़ा जल्दी आगई अच्छा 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 सॉरी हाँ, थांक्यू, आपसे पात कहनी है, बोलो ना, अच्छली, हाँ, अच्छली, एक्छली, बने पको फर्स ताइम क्या बॉड़ी है क्या स्टाइल है आपने तो कम्पलीतली मुझे इंप्रेस कर दिया है खाना खाना चाहती हूं पर वोग ही नहीं लगती हिका, सोना चाहती हूं नेंध ये यह फिरमेरा जो घिल आगई यह सब क्या चल रहा है वहां वह लोग उस पत्थर पर अपने प्य तीन दिन में ही से पटा लिया तुम्हारे खांदान को मिलाने के चक्कर में मेरी लाइफ बरबाद हो गया और वाव तो क्यूट अब बुरा ना माने तो क्या मैं एक पर हग कर सकती हूं पीस कड़क से पकड़ना ये सब में प्रियां को से नहीं नहीं सकती है मैं भी देख नहीं भाओंगी देखिए यही मेरा इकलोता लड़का है एलल भी पड़ा है हम तो बस इतना चाहते हैं कि अच्छे से खांदान से हमें बहुत जानते हैं आपका दिल बहुत बड़ा है बस आप अपनी पोती की चादी हमारे बेटे से करवा दीजिए लड़की तो देख लो अग्षमी ठीक है अप स्थरी जी ने कहा था कि लड़की का नाम बहुत अच्छा है पूछलिजfred इन repertoire लाम है यी तो गुरू बछल के लिए और वीवा के लिए चार दिन के बाद बहुत अच्छा मोहुरत है क्यों बेटा तुम्हारा क्या फेस्ला है दादाजी जॉपका फेसला वही mere कि दादा हमारा खानन किसी गुरु की बात को अस्विकार नहीं करता है हमारे तरफ से हाँ कि यह लड़की है इतना अजन्ट आने के लिए बोलती है और इतनी देर लगा देती है यह अशा निकलेगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था तो कि बस कहीं कर अब तक जो हुआ सो हुआ अब उसे थपन मार दो पर यह है कहां वहां चल वहां कि दो हुआ आए वहाहां खुदी अर्जानी के लिए बोलती है और बात में खुद लेट हो जाती हो बताओ बात क्या है तो बहुत क्या अ शिरियस क्या आपको एक बात बतानी है मुझे ताटना मत मुझे डाठना वातना नहीं आता कोई बात नहीं मुत चलो बोलो ड़्य। यह क्या बोल रही है लक्षमी जी प्यार करने विल्ट नाटक किया था अर यू उन से किससे नमस्ते जी नमस्ते मेरा नाम प्रशान भंडारी है मैं पिछले तीन साल से इसे प्यार करता हूं मैं इसका लवर भीर मैं क्या झाली जोकर रोग हूँ मुझे क्यों ऐसे फूल बनाया मैं नियुक्ता यह उच्छा तो सग्ग के रही akahी करें रही ना कहीं दूछ उसे प्यार नहीं कर दी नहीं तो मुझे तो डाउट है आपने उस दिन कहा था ना कि कॉंसेप बहुत अच्छा है क्या कहा कॉंसेप कहे का वो ही लवस मुझे बहुत पसंद है उन्हें मिलवाने के लिए आप कोई भी रिस्क ले सकते है वही उसका और इसका क्या कनिक्शन है आपसे मैं प्यार करने क मेरे घरवाले सोचेंगे कि मैं उसका बागे हूं और बात में इसके साथ दो अब इसके उन सब्सक्राइब है इत्ना बड़ा चल रहा था आप तभी फोन पर बात करें तभी मुझा समझ जाना चाहिए था कि आप एक नम्बर कमिटेड हो लेकिन मैं समझ नहीं पाया चलो एंजोई करें अब मारा प्लान पूरा उल्टा हो गया है अब मेरे किसी और के साथ अगेजमेंट हो गई है अब हम दुनों भाग गए तो मेरे घरवाले चानल ले लेंगे और नहीं है जो हमारी जो फिर तुम हमारी एक लिए है ने लिए लूबर्स के लिए मैंने लाइफ मे बहुत रिस्क लिए हैं चलो यहां भी एक ले लेते हैं चुप मुझे माफ कर दो मैं इसे गलत समझ बगवान जी मैंने इतने अच्छे लड़के पर डाउट किया आम सौरी बगवान जी साथ चनमों तक इसे ही मेरा पती बनाना अच्छे ठीक अब तुम दोनों जैसा मैं बोलता हूं वैसा ही करना अच्छा इस्ट्रस में बिल्कुल फिल्म स्टार लग रहा है मैं आपको और दिल वादूंगा मेरे पास बहुत पैसा है लक्षमी कहा है लक्षमी मालकई कहीं दिखाई नहीं दे रही उनके कमरे में से यह चित्टी पूजी डादा जी आपने मुझे बहुत लाडव प्यार से पाला है लेकिन मेरी शादी फिक्स करके आप ने गलती की यह लड़का मुझे पिलकुल पसंद नहीं है मैं शंस्कृत के अध्यापक प्रशान बंढारी से प्यार करती हूँ मेरे तीनों भाईयों ने मेरे जरा भी साथ नहीं दिया लेकिन उस्ट के खांडान वाले सूर्या ने मेरा साथ दिया मैं तो से अध्यापक से चादी करूंगे लग से बीक्रम कुछ करो ना अव्भी अरे बैया कौन है ये मैं इस लड़के से प्यार करती हूँ मुझे वो लड़का बिलकुल भी ऐसे नहीं है बैया मेरी पहन से शादी करने की तरी हिम्मत कैसे हुई भाया भाया जी कैसे बहाई हो तुम से तो अच्छा हो मैं सिंग कांदान वाला लड़का है पच्चीस साल पहले उसकी भाई ने एक अजयांची को चाहने वाली उसकी मेहन के साथ आगे पीछे कुछ भी सोचे बिना उनकी श और तुम हो कि अपनी ही बहन के सामने उसके प्यार का खून करने जा रहे हो कैसे बहाई हो तुम छारम आती है मुझे तुम पर अगर तुमने इसे चुआ भी ना तो मैं अपनी जान ले लूगी तु अगर भागना चाहती है तो भाग जा मुझसे गुस्सा है तो मुझे थपड़ मार दे वगर ऐसी बाते मत कर मुझसे तुझा आती मेरी बेहन मुझे बहुत प्यारी है मैया देख तुबहरा ऐसी बाते मत करना तुझे इसा चाहीगी ना बहना ऐसा ही होगा तु इससे शादी करना चाहते है इसी से शादी कर जा मेरी बहर का खयाल रखना हा तुझा रुको कर दो को फॉन कार अलो चंदो लक्ष्मी घर में चिठी रखकर भाग गई है वो सिंग खांदान वाला सूरिया नसिम्मा स्वामे के मंदिर में उन दोनों की शादी करवारा है है रुको काड़ी पीछे लो फास्ट कैसी आइडिया थी तुमने अगर थोड़ी भी देर हो जाती तो हमारी जान चली जाती पता है तुमें चहाने वालों के साथ लाइफ लॉंग जीना चाहते हो तो जान को खत्रे में डालना ही पड़ता है पता है ना तनो नारसिमंह प्रके oh ऐसा क्या तीक है माजभान ची भगवान के सामने और अज़ा मुझ्यों बना रहा है अब उसका हुए लेकिन आपने मेरी एक ना सुनी आ पुसे इस खांधान के रक्षक 이걸 रहें थे लेकिन वो तो हमारी जान लेने पर तुला है पर हु Its वो लड़का सूरिया शेर खांधान की लड़की को ले जा करके एक लड़के से शादी करवा रहा है झाल स्वालरण की ले खांधान की ले जाकश जाकर वे खांधान की लेड़की किता है गलती की बहुत बड़ी गलती की तुने शेर की मान में हाथ डाल के अपनी होल्ट को बुलावा दिया है गलत किया मुझसे पंगा लेकर तुम लोगों ने बहुत गलत किया है किसके सामने खड़े रहकर बात कर रहे हो यह पता भी है मैं सूर्या हूँ फ्रेंट्स मुझे सोल्जर कहते हैं और लोग मुझे लोकल लीडर कहे के बुलाते हैं इस मिट्टी में कदम रखने के बाद इस सिम्हा खांदान की सीड़ी चड़ने के बाद मुझे पता चला कि मैं कौन हूँ विजय सिम्हा रुद्रप्रताप जी का एक ही पुत्र वन एन ओनली सन सूर्या रुद्रप्रताप क्यों नाम सुनते गुस्सा बहुत बढ़ गया क्या या फिर अंदर से खून उबनने लग गया मुझे इसी जगा पर मारना चाहते हो ना बस बहुत हो गया मर कर 25 साल पूरे होने के बाद भी लोगों द्वारा रखा हुआ मेरे पिताजी पर का प्यार और सम्मान कम नहीं हुआ और उनके नाम की वैल्यू भी कम नहीं हुई और तुम लोग बदला लेने के लिए मर रहे हो अभी भी कहता हूँ कि ये जगड़ा वगड़ा सब बंद कर दो लेकिन तुम लोग तो सिर्फ मारना और काटना ही जानते हो ना दुश्मनी बढ़ाना तुम लोगों की आदत है अगर ऐसा है तो मैं भी तुम्हारी दुश् का है आजाओ शेर पाले हैं तीन तीन शेर पाले हैं तो आजाओ बहुत बोलते रहते हो ना भेजो तुम्हारे पोतों को एक साथ भेजो सिम्हा वेटेंग कर दो इसे बोटी बोटी कर दो इसकी हुआ है हुआ है यह अजए ता मत्स काड़ Marx Marx उस्था कोरा बसनोंडऱ् है ऊड़ा के तुमुट अग्ण है अजएMIN 상황 हो से लोड़ने ुपовать दोल्टा को लुप है झाल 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 मारो लेकिन पीछे से नहीं मारो अगर मारना है तो आगे से मारो इधर उधर नहीं अगर मारना है तो फिर दिल पर मारो मुझे दिल पर मारना पसंद है है अरे मारो ना भाया भाया वह मेरा पूता है भाया मेरे आधी उम्र आपको मिल जाए यही मेरे इच्छा है भाया ससुर जी इसका नाम निर्मला है मेरी खास दोस्त क्यों रुक गए मारने को नहीं हो रहा है न क्यों बेहन के प्यार ने और मम्ता ने आपके हाथ बांध दिये क्या पच्छिस सालों से नहीं सुना आपकी बेहन की आवाज में इतनी ताकत है तो पच्छिस साल साथ में रहने वाली मेरे पिता जी की बेहन की आवाज में कितनी ताकत होगी इसका अंदाजा भी है रुक क्यों गए बेहन अगर प्यारी है तो ऐसा लगेगा उस दिन वो मरने जा रही थी तो मेरी बेहन की जान मेरे लिए मुख्य है ऐसा मेरे पिता जी को लगाओगा उस दिन चाहे मैं रहू या फिर आप रहिए वो बेहन के बारे में ही सोचेगा एक बेहन का प्यार अपने भाई के लिए बहुत एहमियत रखता है चाहे कितने भी युग बदल कियों न जाए बेहन बेहन होती है उस दिन मेरे पिता जी का किया हुआ अगर गलत था तो आज आपकी पोती जो कर रही है वो भी गलत है आपके पोती को भगाने में मैंने मदद किये तो इनको भी मारना होगा सबको मार डालिए यहां मारिए मुझे मारिए यहां मारिए मुझे रूक क्यों गए मारिए ला रूक जाओ पच्चीश सालों से अब तक तुम्हारा गुस्ता थंडा नहीं हुआ क्या वो मेरा पोता है मेरा पोता है उसे मारना चाहते हो तो मुझे मारो मुझे मारो मार दो मुझे मैं इतना क्रूर हूँ मैं इतना क्रूर हूँ जी जा जी इतने दिनों तक मैं अंदकार में था तुम्हारे पोते ने मेरी आखे खोल दी मुझे माफ कर दो जी मैंने अपना वादा निभाया मैं आपका ही बेटा होना लेकिन मेरी आपको ज़रूरत नहीं ना मेरी ज़रूरत नहीं है नहीं चाहिए ना भग में अज भी तुम मेरा ही बेटा है नहीं को देवकी ने जनम दिया है अरे अश्रदारेपाला है तुम अरे जैव देखो तब तुम जै जै बोलते हो अरे आज तो इनके के लिए एक बर जय बोलो दोनों खांदानों के मिलने की खुशी में जय दो खांदान मिल गया रिष्टा भी एक हो गया अलग-अलग अरपित होने वाला अब एक होकर उस नर्सिमह स्वामी पर अरपित हो रहा है यह सब हो जाने के बाद अगर आपको लगता है कि उसकी लाइ आप यहां क्या कर रही हो मैं सुसाइड करना चाहते हूं